Bigg Boss OTT two के विनर और फेमस यूट्यूबर elvish yadav फिर विवादों में हैं। इस बार वजह एक अन्य यूट्यूबर सागर ठाकुर के साथ की गई मारपीट है। इस मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हुआ, जिसमें elvish yadav अपने कुछ अन्य साथियों के साथ मिलकर सागर ठाकुर को पीटते दिखे। सागर ने इस मामले में गुरुग्राम पुलिस में elvish yadav के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया, जिसके बाद पुलिस इस मामले की जांच में लग गई। हम आपको बता दें कि सागर ठाकुर मैक्सटर्न नाम से एक चैनल चलाते हैं। वो दिल्ली के रहने वाले हैं। वह एक कंटेंट क्रिएटर हैं। यूट्यूब पर उनके 16 लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं। इंस्टाग्राम पर करीब 9 लाख फॉलोअर्स हैं। सागर ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर किया, उसमें वह मॉल की एक शॉप में बैठे थे। वहां elvish अपने दोस्तों के साथ आए और सागर ठाकुर के साथ मारपीट करने लगे। इस दौरान सागर ने ये पूरी घटना मॉल में छिपा कर रखे कैमरे में शूट कर ली। पिटाई से सागर को काफ़ी चोटें भी आईं। सागर के मुताबिक मॉल में पहुंचने पर elvish और उनके आठ दस गुंडों ने उनकी पिटाई की। वो सभी नशे में थे। elvish yadav ने उनकी रीढ़ रीढ़ की हड्डी तोड़ने की कोशिश की ताकि वह शारीरिक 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 रूप से असक्षम हो जाएं। जाने से पहले elvish ने उन्हें जान से मारने की धमकी भी दी। इसके बाद देश भर में elvish को trolls का सामना करना पड़ा। कुछ वहां elvish को सपोर्ट कर रहे थे, वहीं कुछ ट्रोल भी कर रहे थे। इसके बाद 9 मार्च को elvish ने एक वीडियो पोस्ट करके कहा कि लोगों ने मारपीट का एक वीडियो देखकर मुझे दोषी करार दे दिया। मेरे नाम से ट्रेन चलवाए जा रहे हैं, आपको दूसरी साइड की स्टोरी भी जाननी चाहिए। elvish ने कहा, अब जो भी मेरे खिलाफ थे वो सब एकजुट हो गए। elvish ने सागर के बारे में बताया कि वो पिछले आठ महीने से मेरे पीछे पड़ा है, वह मुझे उकसा रहा था। हमारे बीच हम बीच में मिले भी थे, हमने शूट भी किया था, हमारी अच्छी बॉन्डिंग थी। इसके बाद सागर मेरे हर मामले में टांग अड़ाने लगा। उसने मुझे और मेरे घर वालों को जानलेवा धमकी दी, इसलिए मैंने उसे गाली दी। फिर मैं उसे मिलने गया। उसने पूरा सेटअप करके रखा था, माइक पहने हुए था और कैमरा छिपा कर रखा था। मैक्सटर्न अकेला नहीं था, बल्कि वो चार लोग थे, लेकिन उसे कोई बचाने नहीं आया। elvish और सागर के बीच ये विवाद आठ मार्च को शुरू हुआ था। इसी दिन elvish ने सागर की पिटाई की थी। इस पूरे विवाद की शुरुआत एक क्रिकेट मैच से हुई, जहां elvish yadav और मुनव्वर फारूकी एक साथ नजर आए। जैसे ही इनकी तस्वीर सामने आई, वैसे ही सागर ठाकुर ने सोशल मीडिया पर elvish की खिंचाई शुरू कर दी। मैक्सटर्न ने सारे ट्वीट्स, बहुत सारे ट्वीट्स किए, जिसमें उन्होंने कहा कि जब मैं मुनव्वर के बारे में बात करता हूं तो elvish के फैंस मुझे भला बुरा कहते हैं, जबकि elvish ने जब मुनव्वर से मुलाकात की तो वही सब लोग प्यार बांटने की बात करने लगे। और बस इसी तरह ये बात बहुत आगे बढ़ती चली गई। नतीजा हम सबके सामने है। पर अच्छी बात यह है कि अब elvish yadav और सागर ठाकुर उर्फ मैक्सटर्न में सुलह हो गई है। elvish yadav ने सोशल मीडिया पर सागर के साथ एक फोटो शेयर की, जिसमें दोनों के बीच भाईचारा देखने को मिला। फोटो में दोनों ही मुस्कुराते हुए नजर आ रहे हैं। elvish ने फोटो शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा है, एक घर में बर्तन होते हैं, बजेंगे तो सही, भाईचारा ऑन टॉप। फोटो देखकर सभी को समझ में आ रहा है कि दोनों के बीच दोस्ती की शुरुआत हो चुकी है। elvish और मैक्सटर्न दोनों के ही फैन इस फोटो को देखकर काफ़ी खुश हैं। चलिए, जो भी हुआ अच्छा हुआ और हम यही चाहते हैं कि ऐसे ही भाईचारा बना रहे। तो चलिए मिलते हैं अपनी नई वीडियो में, तब तक के लिए Bye bye.